Hello everyone, this is Prachi Gupta and I welcome you all. Microsoft Excel series में आज हम basic arithmetic operations, basic formatting और basic printer settings discuss करेंगे। इस सीरीज के पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें जरूर देखें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करें और वीडियो को एंड तक देखें। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। formulas क्या होते हैं? formulas हम excel में मैथमेटिकल कैलकुलेशंस के लिए यूज करते हैं और formula हमेशा इक्वल साइन से स्टार्ट होता है। पहले हम यूज करेंगे इक्वल साइन, उसके बाद ही हम कैलकुलेशन का formula राइट करेंगे। यहाँ पे हमने तीन एग्जाम्पल्स लिया है। पहले एग्जाम्पल में हमने दो नंबर्स को हमने ऐड किया है, तो यहाँ पर भी देखिए आप, हमने पहले इक्वल साइन यूज किया, फिर बाद में हमने नंबर को ऐड करने का कैलकुलेशन राइट किया है। सेकेंड एग्जाम्पल में हमने multiplication का कैलकुलेशन लिया है, तो इसमें भी हमने पहले इक्वल साइन यूज किया है, उसके बाद हमने multiplication का formula यहाँ पे हमने राइट किया है। थर्ड एग्जाम्पल में भी हमने division का कैलकुलेशन लिया है, तो यहाँ पर हमने पहले इक्वल साइन यूज किया, उसके बाद हमने division का कैलकुलेशन किया है। इस तरीके से जब भी हम formula राइट करते हैं तो पहले हम इक्वल साइन पहले हम इक्वल साइन यूज करते हैं, उसके बाद ही हम अपना कैलकुलेशन राइट करते हैं। तो formula मैथमेटिकल कैलकुलेशंस के लिए यूज किया जाता है excel में और formula हमेशा इक्वल साइन से ही स्टार्ट होता है। excel में formula हम सेल का रेफरेंस लेकर के भी कर सकते हैं, मतलब सेल का रेफरेंस यूज करके भी हम कैलकुलेशंस कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि हमेशा हम नंबर्स ही टाइप करें। अगर सेल में कोई कंटेंट लिखा है, फॉर एग्जांपल ये एक excel की शीट का स्क्रीनशॉट है और यहाँ पे सेल में ए वन सेल में यहाँ पे टू लिखा है और ए टू सेल में यहाँ पे फोर लिखा है। अब हमें ए थ्री सेल में, ये है ए थ्री सेल, अब हमें ए थ्री सेल में अब हमें ए थ्री सेल में ए वन और ए टू सेल का सम चाहिए। ए वन और ए टू सेल को हमें ऐड करके ए थ्री सेल में डिस्प्ले करना है, तो हम यहीं पे formula लिखेंगे। यहाँ पे हम formula लिखेंगे इक्वल टू साइन और फिर लिखेंगे A one plus A two, और जैसे ही हम एंटर हिट करेंगे, जैसे ही हम एंटर की प्रेस करेंगे, वैसे ही ए वन और ए टू का सम होके ए थ्री सेल में यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। तो formula जब हम राइट करते हैं तो हम सेल का रेफरेंस भी यूज करते हैं formula को राइट करने में। सेल का रेफरेंस यूज करके भी हम formula को राइट कर सकते हैं, कैलकुलेशंस को हम परफॉर्म कर सकते हैं excel में। तो आइए इसे हमें प्रैक्टिकली करके देखते हैं। इसके लिए हम excel sheet ओपन करते हैं। प्रैक्टिकल के लिए हमने excel का Blank workbook ओपन कर लिया। इस Blank workbook में एक शीट है शीट वन, और इस शीट पे ए बी सी डी ये सारे हैं कॉलम्स और वन टू थ्री फोर ये सारे हैं रोज। और ये जो रेक्टेंगुलर बॉक्सेस आप देख रहे हैं, ये जो रेक्टेंगुलर बॉक्सेस हैं इन्हें हम सेल्स कहते हैं, जिनमें हम डेटा एंटर करते हैं या formula राइट करते हैं। ये सब तो हमने पहले के सेशन में भी डिस्कस किया। अब इस सेशन में हम आगे बढ़ते हैं और ये समझते हैं कि excel में हम formula कैसे राइट करते हैं। तो formula राइट करने के लिए सबसे पहले हमें जिस भी सेल में formula एंटर करना है हम उस सेल को सेलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमें ए वन सेल में formula एंटर करना है तो मैंने ए वन सेल को सेलेक्ट कर लिया। हम जिस भी सेल को सेलेक्ट करते हैं उस सेल का एड्रेस यहाँ पे डिस्प्ले होता है। अभी हमने ए वन सेल सेलेक्ट किया हुआ है इसलिए सेल का एड्रेस यहाँ पे ए वन डिस्प्ले हो रहा है।
अब हमें अगर ए वन सेल में एक formula राइट करना है दो नंबर को ऐड करने के लिए, फॉर एग्जांपल हमें फोर और टू को ऐड करना है और उसका रिजल्ट हमें ए वन सेल में चाहिए, तो अब ये हम कैसे करेंगे? तो formulas सबसे पहले तो हमें ये याद रखना है कि कोई भी formulas स्टार्ट होता है इक्वल टू साइन से, तो हम ए वन सेल में सबसे पहले डालेंगे इक्वल टू साइन और इसके बाद हमें अब हमारा जो भी कैलकुलेशन हमें करना है वो हम यहाँ पे राइट करेंगे। हमें फोर और टू को ऐड करना है तो मैंने सबसे पहले राइट कर दिया फोर और फिर हमने टाइप किया प्लस क्योंकि हमें ऐड करना है फोर को टू के साथ, फिर हमने टाइप कर दिया टू और हम जैसे ही अब हम एंटर हिट करेंगे तो फोर और टू का addition का रिजल्ट ए वन सेल में डिस्प्ले हो जाएगा। हमने इस सेल में जो भी formulas टाइप किया है वो formulas यहाँ पे formulas बार में भी डिस्प्ले हो रहा है। हम चाहे तो formulas बार में भी डायरेक्टली formulas टाइप कर सकते हैं। तो जो भी हम सेल में formulas टाइप करते हैं वो formulas बार में डिस्प्ले होता है। अब हम जैसे ही ए वन सेल पे एंटर हिट करेंगे तो फोर और टू का सम ए वन सेल में डिस्प्ले हो जाएगा। तो ये देखिए फोर और टू का सम सिक्स ए वन सेल में डिस्प्ले हो गया और जैसे ही हमने ए वन सेल को सेलेक्ट किया तो ए वन सेल में हमने जो भी formulas एंटर किया था वो formulas यहाँ पे formulas बार में डिस्प्ले हो रहा है। तो इस तरीके से हम कोई भी formulas एंटर करते हैं सेल के अंदर। अभी तो हमने डायरेक्टली सॉरी अभी तो हमने डायरेक्टली यहाँ पे नंबर डाला फोर और टू। हम चाहें तो फोर और टू की जगह हम किसी सेल का रेफरेंस भी यूज कर सकते हैं formulas में, कैलकुलेशन में। अब हम वो कैसे करेंगे ये समझते हैं। ऐसा करते हैं, हम सेल में कोई डेटा एंटर करते हैं। हम सी वन सेल में हम एक नंबर एंटर करते हैं, हमने एंटर कर दिया एट और सी टू सेल में भी हम एक नंबर एंटर करते हैं, यहाँ पे हमने एंटर कर दिया फोर। ये है सी वन सेल और ये है सी टू सेल। जब हम सेल को सेलेक्ट करते हैं तो सेल का एड्रेस यहाँ पे डिस्प्ले होता है। अब ये है C three cell. C three cell में हमें सी वन सेल और सी टू सेल का कंटेंट को हमें ऐड करना है सी थ्री सेल में, इसका रिजल्ट हमें सी थ्री सेल में डिस्प्ले करना है। सी वन सेल में जो भी लिखा है और सी टू सेल में जो भी लिखा है, इन दोनों के कंटेंट को, इन दोनों की वैल्यू को हमें ऐड करके सी थ्री सेल में डिस्प्ले करना है। अब इसको करने के लिए हमें formulas यूज़ करना है, कैलकुलेशन करना है। तो हमने सी थ्री सेल को सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे हम एंटर करेंगे इक्वल साइन, क्योंकि formulas हमेशा इक्वल साइन से स्टार्ट होता है। अब हमें ऐड करना है सी वन सेल को और सी टू सेल को, तो हमें सेलेक्ट करना है सी वन सेल। तो यहाँ पे हमने सी वन सेल पे क्लिक कर दिया और सी वन सेल सेलेक्ट हो गया। देखिए यहाँ पे सी वन सेल ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया यहाँ पे। उसके बाद हमें सी वन सेल को ऐड करना है सी टू सेल में, तो हमने एक ऐड ऑपरेटर यहाँ पे ऐड कर दिया और उसके बाद हमें ऐड करना है सी टू सेल को, तो हम सेलेक्ट करेंगे सी टू सेल को। तो हमने सी टू सेल सेलेक्ट कर लिया। अभी हमारा formulas कंप्लीट हो गया सी वन और सी टू सेल के कंटेंट को ऐड करने के लिए। अब रिजल्ट को डिस्प्ले करने के लिए हम रिजल्ट को डिस्प्ले करने के लिए हम एंटर की को प्रेस करेंगे। तो जैसे ही हम एंटर की प्रेस करेंगे तो C through C two C three cell में सी वन सेल और सी टू सेल का सम यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा सी थ्री सेल में। मैंने एंटर की को प्रेस किया तो ये देखिए यहाँ पे एट प्लस फोर ट्वेल्व यहाँ पे डिस्प्ले हो गया। अब मैं जैसे सी वन सेल में कोई भी कंटेंट चेंज करूँगी, सी वन सेल की वैल्यू चेंज करूँगी, सी थ्री सेल का रिजल्ट अपने आप ही चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे कोई नंबर स्पेसिफिक कैलकुलेशन नहीं किया है, यहाँ पे हमने कोई नंबर नहीं एंटर किया है इसके formulas में, हमने यहाँ पे सेल का रेफरेंस यूज़ किया है। मतलब ये कि सी वन सेल में जो भी डेटा एंटर्ड है और सी टू सेल में जो भी डेटा एंटर है वो उन दोनों का सम सी थ्री सेल में डिस्प्ले करेगा। अब मैं सी वन सेल में यहाँ पे मैं ट्वेल्व कर देती हूँ।
तो देखिए सी थ्री सेल का जो रिजल्ट है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे सी थ्री सेल का रिजल्ट ऑटोमेटिकली चेंज हो गया क्योंकि हमने सी वन सेल का कंटेंट का वैल्यू यहाँ पे सी वन सेल का वैल्यू हमने चेंज कर दिया। तो इस तरीके से हम सेल रेफरेंस को फॉर्मूला में कैलकुलेशन में यूज करते हैं। अब हम excel में इस टेबल को क्रिएट करेंगे। इस टेबल में हमारे पास फाइव कॉलम्स है। फर्स्ट कॉलम है सीरियल नंबर का, सेकंड कॉलम है ऑपरेटर का, थर्ड कॉलम है फर्स्ट नंबर का, थर्ड कॉलम है फर्स्ट नंबर का, फोर्थ कॉलम है सेकंड नंबर का और फिफ्थ कॉलम है रिजल्ट का। अर्थमेटिक ऑपरेटर वाले कॉलम में सबसे पहला ऑपरेटर है addition का, तो हमें फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर को हमें ऐड करना है और रिजल्ट कॉलम में हमें रिजल्ट वाले सेल में हमें इसका रिजल्ट डिस्प्ले करना है। सेकंड है subtraction ऑपरेटर, तो हमें फर्स्ट नंबर को और सेकंड नंबर को सब्सट्रैक्ट करना है, उसका रिजल्ट हमें रिजल्ट सेल में डिस्प्ले करना है। उसके बाद है division ऑपरेटर, तो हमें फर्स्ट नंबर को डिवाइड करना है सेकंड नंबर से और इसका रिजल्ट हमें रिजल्ट सेल में यहाँ पे डिस्प्ले करना है। लास्ट में है multiplication ऑपरेटर, तो हमें फर्स्ट नंबर को मल्टीप्लाई करना है सेकंड नंबर से और उसका रिजल्ट हमें इस सेल में डिस्प्ले करना है। तो ये टेबल क्रिएट करना है हमें excel में। तो इस टेबल क्रिएट करने के लिए हम excel ओपन करते हैं, हम excel में चलते हैं। अब हम ऐसा करते हैं, टेबल क्रिएट करने के लिए हम एक न्यू शीट ऐड करते हैं। तो यहाँ पे जो प्लस साइन आप देख रहे हैं इसे यूज करके हम न्यू शीट क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने इस प्लस प्लस साइन पे क्लिक किया और यहाँ पे देखिए एक न्यू शीट क्रिएट हो गई। अब हमें शीट टू को रीनेम करना है। तो शीट टू को रीनेम करने के लिए हम या तो शीट टू पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर रीनेम ऑप्शन यूज कर से, कर सकते हैं। अदरवाइज हम शीट टू पे यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे तो भी ये शीट टू यहाँ पे जो इसका नाम है ये एडिटेबल हो जाएगा। अब हम यहाँ पे अपनी चॉइस का कोई भी नाम दे सकते हैं रिक्वायरमेंट के हिसाब से। मुझे शीट टू का नाम चेंज करके कैलकुलेटर रखना है, तो मैंने कैलकुलेटर यहाँ पे टाइप कर दिया और मैंने एंटर की प्रेस किया तो इस शीट टू का नाम चेंज हो गया। अब इस शीट पे हमें टेबल क्रिएट करना है, तो हम ऐसा करते हैं उस टेबल का स्क्रीनशॉट हम इस शीट पे पेस्ट कर लेते हैं। अब इस स्क्रीनशॉट को रेफर करके हम एग्जैक्टली सेम टेबल यहाँ पे इस शीट पे क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम कॉलम हेडिंग एंटर कर लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट कॉलम हेडिंग है serial number, next column heading है अर्थमेटिक ऑपरेटर, फिर नेक्स्ट कॉलम हेडिंग है first number, then second number और लास्ट कॉलम हेडिंग है रिजल्ट। तो हमने सारे कॉलम हेडिंग्स एंटर कर लिए। अब हम कॉलम का विड्थ इंक्रीज कर देते हैं जिससे कि ये टेक्स्ट पूरा विजिबल हो जाए, पूरा टेक्स्ट डिस्प्ले हो। कॉलम का विड्थ हमने इंक्रीज कर दिया। अब सबसे फर्स्ट सीरियल नंबर है addition, सबसे फर्स्ट सीरियल नंबर है addition.
Serial number one, then addition. अब एक सेल से दूसरे सेल में नेविगेट करने के लिए, एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए हम टैब की यूज कर रहे हैं। अब नेक्स्ट सेल में जाना है तो हमने टैब की प्रेस किया, अब नेक्स्ट सेल में चले गए। फर्स्ट नंबर है थर्टीन, सेकेंड नंबर है थ्री, और यहाँ हमें रिजल्ट कंप्यूट करना है। रिजल्ट कंप्यूट करना है हमें थर्टीन और थ्री का। तो थर्टीन हमें ऐड करना है थर्टीन और थ्री को, और उसका रिजल्ट हमें इस सेल में डिस्प्ले करना है। तो थर्टीन का सेल नंबर है सी टू और थ्री का सेल नंबर है डी टू। तो इस सेल में हम थर्टीन और थ्री को सम करने के लिए हम फॉर्मूला राइट करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे। तो कैलकुलेशन के लिए फॉर्मूला राइट करने के लिए सबसे पहले हम इक्वल साइन यूज करते हैं। तो हमने इक्वल साइन एंटर कर दिया। अब उसके बाद हमें C two cell, C two cell plus, जैसे हमने यहाँ पे सी टू सेल टाइप किया, जैसे हमने यहाँ पे सी टू सेल का एड्रेस टाइप किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये C two cell automatically blue colour से हाईलाइट हो गया। यहाँ पे सी टू का भी टेक्स्ट का जो कलर है वो ब्लू है और यहाँ पे जो सी टू सेल हाईलाइट हुआ वो भी ब्लू कलर से हाईलाइट हुआ है। हम चाहे तो टाइप करने की बजाय हम डायरेक्टली सेल को सेलेक्ट भी कर सकते हैं। अब हम ऐसा करते हैं डी टू सेल को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। हम यहाँ पे टाइप नहीं करेंगे, हम सीधा सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने डी टू सेल को सेलेक्ट कर लिया। अब हम रिजल्ट कंप्यूट करने के लिए हम एंटर की हिट करेंगे क्योंकि हमारा फॉर्मूला कंप्लीट हो गया है। हमें सी टू और डी टू सेल का हमें सम इस सेल में डिस्प्ले करना था। तो अब हम एंटर की हिट करेंगे। ये हमने एंटर की हिट किया, ये देखिए रिजल्ट यहाँ पे कंप्यूट होकर डिस्प्ले हो गया। थर्टीन और थ्री का सम सिक्सटीन यहाँ पे डिस्प्ले हो गया। और जैसे ही हमने इस सेल को सेलेक्ट किया, इसका जो फॉर्मूला हमने राइट किया था वो यहाँ पे फॉर्मूला बार में डिस्प्ले हो रहा है। और जब हमने फॉर्मूला सेलेक्ट किया तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी सेल रेफरेंसेस हमने यूज़ किए थे वो दोनों यहाँ पे हाईलाइट हो गए। C two cell blue colour से हाईलाइट हो गया और D two cell red colour से हाईलाइट हो गया। तो इस तरीके से हम फॉर्मूला एंटर करते हैं। अब नेक्स्ट सीरियल नंबर है सीरियल नंबर टू, इसका भी डेटा एंटर करते हैं। नेक्स्ट है subtraction, first number twenty one, second number nine, और यहाँ पे हमें ट्वेंटी वन और नाइन का सब ट्वेंटी वन में से नाइन को सब्सट्रैक्ट करके हमें यहाँ पे रिजल्ट में डिस्प्ले करना है। तो यहाँ पे हमें कैलकुलेशन करना है, तो हम सबसे पहले इक्वल साइन यूज करेंगे और अभी हमें ट्वेंटी वन हमारा जो सेल है हमें उस सेल को सेलेक्ट करना है। तो ट्वेंटी वन कौन से सेल में है उस सेल को हमने सेलेक्ट कर लिया। ट्वेंटी वन का सेल एड्रेस है सी थ्री। तो ये देखिए जैसे हमने सेल को सेलेक्ट किया यहाँ पे सी थ्री ऑटोमेटिकली डिस्प्ले हो गया। अब हमें सब्ट्रैक्ट करना है तो हमने subtraction के लिए माइनस साइन हमने यूज कर लिया और उसके बाद हमें सब्सट्रैक्ट करना है हमें डी थ्री सेल को, तो हमने डी थ्री सेल सेलेक्ट कर लिया और फिर हम एंटर की हिट करेंगे क्योंकि हमारा फॉर्मूला यहाँ पे कंप्लीट हो गया, हमें रिजल्ट डिस्प्ले करना है। तो यहाँ हम अभी एंटर की हिट किया हमने और ये देखिए रिजल्ट यहाँ पे डिस्प्ले हो गया। Twenty one minus nine is twelve. और जैसे ही हम रिजल्ट सेल को यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं उसका फॉर्मूला यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। हम जैसे इस फॉर्मूला को सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे जो भी सेल्स हमने फॉर्मूला में यूज किए थे वो दोनों सेल यहाँ पे हाईलाइट हो गए। C three cell blue colour से हाईलाइट हो गया और D three cell red colour से हाईलाइट हो गया।
अब नेक्स्ट formula हम एंटर करते हैं। थर्ड formula है हमारा सीरियल नंबर थ्री और यहाँ पे subtraction के बाद ये नेगेटिव माइनस ऑपरेटर भी हमें राइट करना है ब्रैकेट में। अब ये ठीक हो गया। अब नेक्स्ट है division. Division के लिए हमें स्लैश ऑपरेटर यूज करते हैं। फर्स्ट नंबर है थर्टी थ्री, सेकेंड नंबर है ट्वेल्व और यहाँ पे हमें रिजल्ट डिस्प्ले करना है। यहाँ हमें रिजल्ट डिस्प्ले करना है। अब रिजल्ट में क्या करना है, हमें थर्टी थ्री को ट्वेल्व से डिवाइड करना है। तो मतलब थर्टी थ्री का सेल नंबर है सी फोर और ट्वेल्व का सेल नंबर है डी फोर, तो हमें C four divided by D four करना है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले लिखेंगे इक्वल्स का साइन, क्योंकि हमें formula एंटर करना है और formula में हमें C four divided by D four हमें एंटर करना है। तो ये देखिए, जैसे हमने सी फोर यहाँ पे टाइप किया वैसे ही सी फोर सेल अपने आप ब्लू कलर से हाईलाइट हो गया और जब हमने डी फोर टाइप किया था तो यहाँ पे डी फोर सेल अपने आप रेड कलर से हाईलाइट हो गया और डी फोर सेल का जो यहाँ पे टेक्स्ट आपको दिख रहा है वो भी आपको यहाँ पे रेड कलर से ही दिख रहा है। अभी हमारा ये formula कंप्लीट हो गया। अब हम रिजल्ट के लिए एंटर की हिट करेंगे। जैसे ही हमने एंटर की प्रेस किया तो इसका रिजल्ट यहाँ पे डिस्प्ले हो गया thirty three divided by twelve is two point seven five. Next serial number है फोर। फोर में हमें multiplication करना है। Multiplication के लिए हम एस्ट्रिक सिंबल यूज करते हैं। फर्स्ट नंबर है सेवन, सेकेंड नंबर है थ्री और यहाँ पे हमें सेवन मल्टीप्लाइड बाय थ्री करना है। तो सेवन का सेल नंबर है सी फाइव और थ्री का सेल एड्रेस है डी फाइव। तो हमें C five multiplied by D five करना है, उसका रिजल्ट हमें इस सेल में डिस्प्ले करना है। तो यहाँ पे हमें कैलकुलेशन करना है, तो हमने एंटर किया इक्वल्स का साइन और हम सी फाइव सेल सेलेक्ट कर लेते हैं, फिर multiplied by D five cell. अब हमारा ये formula कंप्लीट हो गया। अब हम एंटर की हिट करेंगे। हमने एंटर की हिट किया रिजल्ट के लिए, तो ये देखिए रिजल्ट यहाँ पे आ गया seven multiplied by three is twenty one. तो इस तरीके से हम formulas एंटर करते हैं। अब हम ऐसा करते हैं, हम टेबल को थोड़ा फॉर्मेट कर लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट सबसे फर्स्ट हमें कॉलम का हेडिंग देखना है। कॉलम का हेडिंग हम बोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने कॉलम को सेलेक्ट कर लिया, सारे हेडिंग्स को हमने सेलेक्ट कर लिए। अब हमने यहाँ पे इसको, ये फॉन्ट ग्रुप है, होम टैब में फॉन्ट ग्रुप है, फॉन्ट ग्रुप के अंदर ये बोल्ड ऑप्शन है, हमने इस पर क्लिक किया तो कॉलम का हेडिंग बोल्ड हो गया। या फिर हम कंट्रोल बी शॉर्टकट यूज करके भी कॉलम के हेडिंग्स को बोल्ड कर सकते थे। अब हमें अगर टेबल के अराउंड अगर बॉर्डर चाहिए तो जितना भी टेबल है हमारा उसको हमने सेलेक्ट कर लिया, टेबल को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हमें बॉर्डर चाहिए तो यहाँ पे ये बॉर्डर्स है, इसमें से जैसा भी बॉर्डर हमें चाहिए हम वो बॉर्डर यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें ऑल बॉर्डर्स चाहिए हमें, तो हमने ये ऑल बॉर्डर सेलेक्ट कर लिया। ये देखिए यहाँ पे टेबल के अराउंड ऑल बॉर्डर्स क्रिएट हो गया।
इस तरीके से हम टेबल को फॉर्मेट करते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमें अगर ये नंबर्स वगैरह जितने भी अगर हमें उनको, उनका अलाइनमेंट चेंज करना है तो वो भी हम कर सकते हैं। हमने नंबर्स को सेलेक्ट कर लिया, फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर को हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हमें इन सबका अलाइनमेंट हमें चेंज करना है, हम इन सबको हमें लेफ्ट अलाइन करना है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे लेफ्ट अलाइन पे, तो ये देखिए सारे नंबर्स यहाँ पे लेफ्ट अलाइन हो गए। इस तरीके से हम अलाइनमेंट भी चेंज कर सकते हैं, बॉर्डर भी क्रिएट कर सकते हैं टेबल पे, हम बोल्ड कर सकते हैं, अनबोल्ड कर सकते हैं, टेबल को हम फॉर्मेट कर सकते हैं। इस सीरियल नंबर को भी हमें लेफ्ट अलाइन करना है तो हमने सीरियल नंबर को भी सेलेक्ट कर लिया और इसको भी हम लेफ्ट अलाइन कर देते हैं। तो हमारे टेबल की formatting भी कंप्लीट हो गई। तो इस तरीके से हम formulas एंटर करते हैं excel sheet में, टेबल को फॉर्मेट करते हैं। अब हमें इस टेबल का प्रिंट आउट लेना है, तो इस टेबल का प्रिंट आउट हम कैसे लेंगे? तो प्रिंट आउट लेने के पहले तो हम इस इमेज को डिलीट कर देते हैं क्योंकि ये इमेज हमें प्रिंट आउट में नहीं चाहिए। अब प्रिंट आउट लेने से पहले अब हम इस डेटा का, इस शीट का व्यू चेक करेंगे, pagelayout व्यू चेक करेंगे। और pagelayout व्यू कहाँ से चेक करेंगे? ये नीचे स्टेटस बार है, इस स्टेटस बार में पेज के डिफरेंट टाइप्स के व्यूज़ हैं। सबसे पहला व्यू है normalview, जो अभी हमारा करंट व्यू है। उससे जस्ट नेक्स्ट है pagelayout व्यू। हम pagelayout व्यू पे हम क्लिक किया, ये है शीट का pagelayout व्यू। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारा टेबल है इसमें दो पेजेस हैं, ये है पहला पेज और ये है दूसरा पेज। तो जो हमारा टेबल है ये दो पेजेस पे जा रहा है, मगर हमें टेबल एक ही पेज पे चाहिए। हमें रिजल्ट कॉलम ये जो सेकंड पेज पे है, हमें इस रिजल्ट कॉलम को भी हमें फर्स्ट पेज पे लेके आना है। तो हम ऐसा कर सकते हैं कि हम इसका कॉलम का विड्थ थोड़ा थोड़ा छोटा कर दें, थोड़ा डिक्रीज़ कर दें। तो हमने इस सीरियल नंबर कॉलम है इसको थोड़ा सा डिक्रीज़ कर दिया और हमने अर्थमेटिक ऑपरेटर कॉलम की को भी थोड़ा डिक्रीज़ कर दिया। अभी हम देख सकते हैं कि ये जो रिजल्ट कॉलम जो नेक्स्ट पेज पे जा रहा था अब ये सारा वन पेज पे ही आ गया है। अब हम इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। हम वापस normalview में चलते हैं। अब इसका प्रिंट आउट लेने के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। एक तो शॉर्ट की है कंट्रोल पी, हम कंट्रोल पी करके हम ये प्रिंट विंडो इस पर हम जा सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के प्रिंट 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 करने के सेटिंग्स अवेलेबल हैं, हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं सेटिंग को। और दूसरा है फाइल और यहाँ से प्रिंट। इस ऑप्शन को यूज़ करके भी हम प्रिंटर सेटिंग वाला पेज ओपन कर सकते हैं, विंडो ओपन कर सकते हैं। तो इस विंडो में सबसे पहले है कॉपीज़। हमें जितनी भी कॉपीज़ चाहिए प्रिंट आउट की हम वो यहाँ से वो हम यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। हमें अगर एक कॉपी चाहिए तो यहाँ पे हमने वन एंटर कर दिया, हमें अगर दो चाहिए तो हमने इसको टू कर दिया। अब नेक्स्ट है प्रिंटर। हमें किस प्रिंटर से प्रिंट करना है वो हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो हमारे सिस्टम के साथ जितने भी प्रिंटर्स अटैच हैं, जितने भी प्रिंटर इंस्टॉल्ड हैं, वो हमें यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगे। हम यहाँ से अपना प्रिंटर चूज़ कर लेंगे। प्रिंटर के बाद है पेजेस। अभी चूँकि हमारे शीट में एक ही पेज है तो यहाँ पे हमारे पास कुछ ऑप्शन नहीं है एंटर करने के लिए, मगर यहाँ पे अदरवाइज़ अगर हमारे शीट में मल्टीपल पेजेस हैं तो हमें कहाँ से कहाँ तक के पेजेस का प्रिंट लेना है वो हम यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। ये है स्टार्ट पेज और ये है एंड पेज। अगर हमें हमारे शीट में फाइव पेजेस और हमें सिर्फ वन एंड टू पेज का ही प्रिंट लेना है तो हमने यहाँ पे वन और यहाँ पे हम वन टू टू यहाँ पे हम एंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम पेज की रेंज दे सकते हैं कि हमें कहाँ से कहाँ तक प्रिंट लेना है। उसके बाद है पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन, पेज का ओरिएंटेशन। हमारे पास दो टाइप्स के ओरिएंटेशन अवेलेबल होते हैं, एक है पोर्ट्रेट, दूसरा है लैंडस्केप। अभी ये जो व्यू आप देख रहे हैं ये है पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन व्यू। यहाँ पे आपको शीट का प्रीव्यू दिख रहा है, ये है पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन व्यू। जब हम इसे लैंडस्केप करेंगे तो लैंडस्केप ओरिएंटेशन व्यू भी हमें यहाँ दिखेगा। ये है लैंडस्केप ओरिएंटेशन व्यू। तो आपको जिस भी ओरिएंटेशन में प्रिंट आउट चाहिए आप वो ओरिएंटेशन यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी जो हमारी टेबल है वो पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में ही अच्छी लग रही है तो मैंने पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन ही सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद है पेज साइज़। हमें जो भी पेपर साइज़ यूज़ करना है वो हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी मैंने इसको ए फोर साइज़ सेलेक्ट किया हुआ है। आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, ए थ्री कर सकते हैं, एग्जीक्यूटिव कर सकते हैं, लेटर साइज़ कर सकते हैं, जो भी आपको पेज साइज़ चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे पेज साइजेज अवेलेबल हैं, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। तो इन सेटिंग्स को करने के बाद हमें प्रिंट करना है, प्रिंट कमांड एग्जीक्यूट करना है। तो प्रिंट कमांड एग्जीक्यूट करने के लिए, प्रिंट कमांड फायर करने के लिए हम यहाँ पे ये प्रिंट ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे प्रिंट कमांड एग्जीक्यूट हो जाएगा और पेज का प्रिंट आउट आ जाएगा। तो इस तरीके से हम पेज का प्रिंट आउट लेते हैं। तो आज के सेशन में हमने बेसिक Arithmetic Operations डिस्कस किया, बेसिक डेटा formatting डिस्कस किया और बेसिक print setting डिस्कस किया कि हम डॉक्यूमेंट को प्रिंट कैसे लेते हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें। Thanks for watching.